हेलो स्टूडेंट्स, तो आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले एक्सरसाइज 1.6। तो एक्सरसाइज 1.6 से रिलेटेड जो भी एक्सपोनेंट के जो टर्म्स थे, रूल्स थे, लॉज थे, उनको हम पिछली वीडियोस में कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो लॉज नहीं पढ़े हैं तो पहले जाके आप वो लॉज समझें, उनको समझें कि किस तरह से लॉज वर्क करते हैं, उसके बाद एक्सरसाइज 1.6 पे आएँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 1.6 क्वेश्चन नंबर 1 से। तो क्वेश्चन नंबर 1 जो है उसमें हम फाइंड करना है। तो फाइंड करने के लिए फर्स्ट का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये है 64 का power one by two. Sixty four power कितना है one by two, sixty four power one by two. तो 64 तो यहाँ पे क्या है, बेस है, और एक्सपोनेंट जो है वो कितना है वन बाई टू है। इसको हमें सॉल्व करना है, फाइंड करना है वैल्यूज़ क्या निकल के आते हैं। तो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। 64 है तो 64 को क्या करेंगे हम, फैक्टराइज कर लेंगे। 64 को फैक्टराइज किया, 2 से कितना हो जाएगा 32 टाइम, 2 से फिर करेंगे हो जाएगा 16 टाइम, 2 से फिर करेंगे 8 टाइम्स, 2 से फिर करेंगे 4 टाइम, 2 से फिर करेंगे 2 टाइम, फिर 2 से 1 टाइम, यानी कितना बना 2 into two into two into two into two into two, यानी 1 2 3 4 5 6, कितना बन गया 2 पावर 6। कितना आ गया 2 का पावर 6 आ गया है। अब देखें 64 के प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, 2 पावर 6, और इसका पावर कितना है वन बाई टू, इसका पावर कितना है वन बाई टू। तो अभी हमने जो पिछले वीडियो में पढ़ा हुआ था एक्सपोनेंट के बारे में, तो वहाँ पे हमने एक रूल पढ़ा था, पावर का पावर होता है जब क्या करते हैं, यानी ए का पावर m, इसका होल पावर n, ये था। तो इसमें हमने किया था ए का power m multiply by n. Okay, according to this rule क्या हो जाते हैं, एक्सपोनेंट का जब एक्सपोनेंट होते हैं तो क्या हो जाते हैं, वो मल्टीप्लाइज हो जाते हैं। तो यहाँ पे एक्सपोनेंट का एक्सपोनेंट है तो एक्सपोनेंट एक्सपोनेंट क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो इस तरह से 2 का पावर कितना हो जाएगा, six into one by two, six का इंटू सिक्स का मल्टीप्लाई किससे हो जाएगा, वन बाई टू से हो जाएगा। और जब हम 6 का मल्टीप्लाई वन बाई टू से कर रहे हैं तो 2 से ये 6 कितने टाइम, 3 टाइम क्रॉस हो जाएगा और बन जाएगा 2 का पावर 3। ओके, स्टार्टिंग से देखें क्वेश्चन क्या था, 64 पावर वन बाई टू, और पावर जो वन बाई टू था उसको हमें चेंज नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। जो 64 है, 64 को हम कर सकते हैं 2 का पावर 6, क्योंकि यहाँ पे 64 है, हमने फ्रैक्शंस निकाले तो 64 32 टाइम्स, 32 से फिर 16, 16 से 8, 8 से 4, 4 से 2, 2 से 1, मतलब 2 2 से क्या कर गए, करते गए, इसको डिवाइड करते गए। तो कितना निकल के आया, 2 का पावर 6 निकल के आया। और जब ये हो गया है 2 का पावर 6, और 2 का पावर जब ये 6 हो गया है तो इसका पावर कितना था वन बाई टू। तो एक्सपोनेंट का जब एक्सपोनेंट होता है तो हो जाते हैं ये मल्टीप्लाई, तो हो गए यहाँ पे ये रूल के अकॉर्डिंग मल्टीप्लिकेशन, और मल्टीप्लिकेशन में 2 से 6 3 टाइम्स क्रॉस हो गया, इस तरह से आंसर आया हमारा 2 हो बेस और एक्सपोनेंट कितना 3। ओके, इसके बाद स्टार्ट करते हैं हम सेकंड। यहाँ पे हम फर्स्ट कर चुके हैं, फर्स्ट का फर्स्ट था ये, अब फर्स्ट का कर लेते हैं हम सेकंड।
फर्स्ट का जो सेकंड है वो है thirty two power one by five. Thirty two इसका एक्सपोनेंट गिवन है वन बाई फाइव। बिल्कुल सेम पहले क्वेश्चन की तरह करना है। थर्टी टू है, थर्टी टू को हम कर लेंगे फैक्टराइज, टू से करेंगे सिक्सटीन टाइम, टू से करेंगे एट टाइम, टू से करेंगे फोर टाइम, टू से करेंगे टू टाइम और टू से हो जाएगा कितना वन टाइम। तो बनेगा two into two into two into two into two, यानी टू कितने टाइम्स है, one two three four five times है। कितना हो जाएगा टू का होल पावर फाइव, टू का पावर कितना हो जाएगा फाइव, यानी थर्टी टू जो वैल्यूज़ है इस थर्टी टू वैल्यू को हम लिख सकते हैं टू का पावर फाइव और इसका होल पावर कितना है वन बाई फाइव। ओके, ये थर्टी टू है, इसको हमने लिख लिया है टू का पावर फाइव और इसका होल पावर है कितना वन बाई फाइव। अब हम इसमें रूल कौन सा लगाएंगे, पावर का पावर है वही सेम, ए का पावर एम इसका whole power n is equal to हो जाएगा ए का पावर एम इंटू एन, यानी पावर का पावर होता है जब तो एक्सपोनेंट क्या हो जाते हैं, मल्टीप्लाई हो जाते हैं। ये रूल है, इसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो हो जाएगा टू का power five multiply one divide by five. Okay, अब देखो five into one by five है तो डिवाइड बाई वन करके फाइव से फाइव क्रॉस हो जाएगा, कितना आ जाएगा टू का पावर वन, और किसी भी नंबर की पावर वन हो तो मतलब वैल्यू वही रहती है वन टाइम, तो कितना आ जाएगा टू, इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है थर्टी टू का पावर कितना था, वन बाई फाइव था, तो वन बाई फाइव में हमने क्या किया, थर्टी टू जो था, जो बेस था उसको किस में, उसके फ्रैक्शन किए तो बन के आया टू का पावर फाइव, और टू का पावर फाइव जो था उसको हमने क्या कर लिया, पावर का पावर, तो पावर का पावर है तो क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई करने पे फाइव से फाइव क्रॉस हो गए, आंसर आ गया हमारा फाइनल टू। इसके बाद सेकेंड इरेज कर देता हूँ, इसके बाद करते हैं हम फर्स्ट का, फर्स्ट का, फर्स्ट का कौन सा, सेकंड कर चुके हैं, अब आते हैं थर्ड पे। फर्स्ट का जो थर्ड क्वेश्चन है वो ये है one twenty five power one by three. One twenty five का पावर कितना है one by three. One twenty five जो है वो बेस है और वन बाई थ्री जो है वो इसका क्या है, एक्सपोनेंट है। इसको भी हमें सॉल्व कर लेना है। तो क्या करेंगे, सेम वही प्रोसीजर फॉलो करेंगे यहाँ पे कि वन ट्वेंटी फाइव जो है इसका क्या कर लेंगे हम, फ्रैक्शन कर लेंगे। वन ट्वेंटी फाइव को क्या कर लेंगे, फैक्टराइज कर लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले वन ट्वेंटी फाइव की डिविजिबिलिटी चेक करें तो टू से तो डिवाइड नहीं होता है, ये टू से डिवाइड वन ट्वेंटी फाइव नहीं होता है। अब टू से डिविजिबिलिटी के रूल आपको पता होना चाहिए कि लास्ट में क्या है, zero two four six eight, अगर ये आते हैं तो ही वो नंबर टू से डिवाइड होता है, अदरवाइज वो नंबर टू से डिवाइड नहीं होता है। थ्री से डिविजिबिलिटी का रूल क्या होता है कि नंबर्स का सम अगर थ्री से डिवाइड हो रहा है that means वो थ्री से डिवाइड होगा, अदरवाइज वो थ्री से डिवाइड नहीं होगा। तो हम देख रहे हैं five six seven eight, eight क्या थ्री से डिवाइड होता है? नहीं होता है, थ्री थ्री जा नाइन, तो नाइन होता है, थ्री तो डिवाइड नहीं होगा, तो थ्री से भी ये डिवाइड नहीं होगा। लेकिन बात करें हम फाइव से डिविजिबिलिटी की, तो फाइव से डिविजिबिलिटी का रूल होता है कि लास्ट प्लेस पे कितना हो, वंस प्लेस पे जो होना चाहिए वो जीरो या तो फाइव। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं वन ट्वेंटी फाइव यानी कितना है वंस प्लेस पे कितना है? फाइव है, और वंस प्लेस पे फाइव है यानी कि यह फाइव से डिविजिबल हो जाएगा। तो आपको डिविजिबिलिटी रूल आना चाहिए, फ्रैक्शन करना आना चाहिए, तभी जाके आप ये क्वेश्चंस कर पाएंगे। तो देखेंगे 125 जो है किससे डिविजिबल है? 5 से डिविजिबल है। तो 5 से जब हम इसको डिवाइड कर रहे हैं तो 5 से डिवाइड कर रहे हैं तो 5 टू जा टेन, रिमाइंडर कितना आया 2 और 5 5 जा 25, यानी कितना हो गया है 25 टाइम्स हो गया है। 25 टाइम्स होने के बाद हम देख रहे हैं कि 25 किससे डिवाइड होता है? 5 ही से डिवाइड हो जाता है। तो 5 से कितना हो जाएगा? 5 टाइम हो जाएगा, और 5 से भी कितना हो जाएगा? One time, five, one time, five time, यानी वन टाइम आ जाएगा। तो देखा हमने कितना आ गया, five into five into five, five कितने टाइम्स बना? 3 टाइम्स, यानी कि हम लिख सकते हैं 5 का पावर 3, यानी 5 बेस और एक्सपोनेंट इतना 3। तो एक्सपोनेंट उतना उतना ही लिखते हैं हम जितने टाइम्स वो क्या होता है मल्टीप्लीकेशन में रिपीट हो रहा होता है। तो 3 टाइम्स रिपीट हो रहा है तो हमने लिख लिया 5 बेस और एक्सपोनेंट उसका 3, यानी 125 जो है इसको हम 5 बेस लेके एक्सपोनेंट 3 लिख सकते हैं 125 को, और इसका होल पावर कितना हो जाएगा 1/3, जो क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन था। अब हम देखें यहाँ पे क्या हो रहा है, पावर और पावर का पावर लगा हुआ है। तो हम देखें यहाँ पे कि हमने रूल पढ़ा हुआ है किसमें, एक्सपोनेंट्स के लॉज में, कि ए का पावर एम इसका होल पावर एन होता है अगर, तो हो जाता है a power m into n. यानी क्या है यहाँ पे बेस अगर सेम बेस एक ही है वो पावर का पावर है तो वो पावर्स क्या हो जाते हैं आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं। तो हम देखें 5 का पावर यहाँ पे 3 है और 3 का मल्टीप्लाई किससे हो जाएगा 1 बाई थ्री से हो जाएगा। तो 3 के बाद डिवाइड में 1 करके 3 से 3 क्या हो जाएगा, ये क्रॉस हो जाएगा, बचेगा ओनली 5 का पावर 1 और 5 का पावर 1 यानी कि वैल्यू कितनी आ गई है 5। वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पे 5। तो यहाँ पे आपने देखा किस तरह से हमने सॉल्व किया, बेस जो था एक्सपोनेंट जो था, एक्सपोनेंट को कुछ भी चेंज नहीं किया है हमने, बेस जो था 125 गिवन था तो 125 को फैक्टराइज करना इजी था। तो 125 को हमने फैक्टराइज किया तो कितना हो गया 5 इंटू फाइव इंटू फाइव हो गया, यानी 5 का पावर कितना बन गया 3, एक्सपोनेंट 3 और बेस कितना 5। अब 5 का power 3 is equal to कितना है 1 बाई थ्री है, तो 3 और 1 बाई थ्री क्या हो जाएंगे आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, क्योंकि ये पावर का पावर लगा हुआ मतलब एक्सपोनेंट पे एक्सपोनेंट है और एक्सपोनेंट पे जब एक्सपोनेंट होता है तो वो आपस में मल्टीप्लाईज होते हैं और मल्टीप्लाई होने पे क्या हो गया वो क्रॉस हो गए, तो फाइव बच्चा 5 का पावर 1 और किसी भी नंबर का पावर 1 हो तो वैल्यू सेम रहता है, मतलब वैल्यू कितना आ जाएगा 5। इस तरह से हम एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 1 का जो फर्स्ट था, सेकंड था और थर्ड था, इन तीनों को सॉल्व कर चुके हैं यहाँ पे एक्सरसाइज 1.6 से। इसके बाद आगे के जो क्वेश्चंस हैं हम कंटिन्यू करते रहेंगे, बने रहिएगा हमारे साथ में। अभी तक आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.